नमस्कार, आप देख रहे हैं government employee news YouTube channel. केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को 18 महीने के महंगाई भत्ते के बकाया का भुगतान संसद में वित्त मंत्रालय ने दी बड़ी जानकारी। जी हां दोस्तों, एक बेहद महत्वपूर्ण जानकारी सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए। जैसे कि फिलहाल संसद का शीतकालीन सत्र चल रहा है और इस सत्र के दौरान महत्वपूर्ण जानकारियां कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए भी निकल कर आ रही हैं। तो इसी कड़ी में आज वित्त मंत्रालय के अधीन काम करने वाले व्यय विभाग के द्वारा सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को 18 महीने की महंगाई भत्ता और महंगाई राहत के भुगतान के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें, लेकिन आप वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारा अनुरोध है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें कर्मचारियों और पेंशन भोगियों से जुड़ी हुई हर एक ताज़ा अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये संसद में पूछा गया सवाल नंबर छः सौ नवासी है और ये सवाल पूछा गया था श्री नारायण भाई जे राठवा जी के द्वारा और उन्होंने पूछा था कि क्या वित्त मंत्री जी यह बताने की कृपा करेंगे कि क्या सरकार को केंद्र सरकार के पेंशन भोगियों को 18 महीने यानी कि जनवरी 2020 से जून 2021 तक की महंगाई राहत की बकाया राशि को जारी करने के संबंध में कई अभ्यावेदन प्राप्त हुए हैं, यदि हाँ तो उससे जुड़ी हुई जानकारी क्या है। और तीसरा सवाल यहाँ पर था कि क्या सरकार पेंशन भोगियों को 18 महीने का बकाया जारी करने पर गंभीरता से विचार कर रही है, यदि नहीं तो इसके क्या कारण हैं। तो ये तीन महत्वपूर्ण सवाल पूछे गए थे। इन तीनों सवालों के जवाब वित्त मंत्रालय में वित्त राज्य मंत्री श्री पंकज चौधरी जी के द्वारा दिए गए हैं, जो कि इस प्रकार हैं। तो यहाँ पर कहा गया कि जी हाँ, केंद्र सरकार और सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के विभिन्न संगठनों जैसे कि राष्ट्रीय परिषद जेसीएम, भारतीय रेलवे कर्मचारी राष्ट्रीय संघ, अखिल भारतीय रेलवे कर्मचारी महासंघ, अखिल भारतीय सेवानिवृत्त रेलवे कर्मचारी महासंघ और भारतीय रेलवे कर्मचारी यूनियन, भारतीय पेंशन मंच, राष्ट्रीय भूतपूर्व सैनिक समन्वय समिति और कई अन्य संघों के द्वारा केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को दे 18 माह के महंगाई भत्ता और महंगाई राहत के बकाया को जारी करने के संबंध में विभिन्न अभ्यावेदन प्राप्त हुए हैं। यानी कि सरकार ने ये माना है कि बहुत सारी रिक्वेस्टें यहाँ पर आई हैं महंगाई भत्ते को फिर से रिलीज किए जाने के संबंध में। तो आगे यहाँ पर बताया गया कि 1 जनवरी 2020 से लेकर 1 July 2020, 1 जनवरी 2021 से दे केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के महंगाई भत्ते, महंगाई राहत की तीन किस्तों को रोक देने का निर्णय कोविड 19 जिससे आर्थिक व्यवधान उत्पन्न हुआ था के संदर्भ में लिया गया था ताकि सरकारी वित्त पर दबाव कम किया जा सके। चूँकि 2020 में महामारी के प्रतिकूल वित्तीय प्रभाव एवं सरकार द्वारा किए गए कल्याणकारी उपायों के वित्त पोषण के अप्रत्यक्ष प्रभाव वित्तीय वर्ष 2020-21 के बाद भी बने रहे और महंगाई भत्ते और महंगाई राहत के बकाया को जारी करना व्यवहार के नहीं समझा गया है। यानी कि फ़िलहाल जो वित्तीय हालात हैं उन हालातों के मद्देनज़र बकाया महंगाई भत्ते को फिर से रिलीज किया जाने का जो फैसला है उसे व्यवहारिक नहीं माना गया है और ऐसा फिलहाल कोई फैसला सरकार के द्वारा नहीं लिया गया है। तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी कि फ़िलहाल केंद्र सरकार 18 महीने का DA एरियर नहीं देने जा रही है, क्योंकि जो आर्थिक हालात हैं वो ऐसा नहीं करने दे रही हैं कि कर्मचारियों को 18 महीने का DA एरियर दे दिया जाए। हो सकता है कि जब आर्थिक हालातें मजबूत हो जाएंगी तो कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को 18 महीने का DA बकाया दे दिया जाए। लेकिन महत्वपूर्ण जानकारी फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ में, जिससे वो भी इस बड़ी अपडेट के बारे में जान सकें। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।